हेलो एवरेन दोस्तों मश्कार श्वागत है आपका घरीलू गुलाटी के इस वीडियो में दोस्तों कैसे आप सभी आज मैं आपके लेकर आए हैं बहुत आसान सरल और घरीलू नुसका इसे अपना करा व्यक्ति की चाहे कितनी भी पुरानी से पुरानी शराप की जो लथ है उस लथ से कैसे छुटकारा पास सकती है कैसे व्यक्ति की लथ से हमेशा के लिए दूरी बना सकती है तो आईए जानते हैं आपको करना क्या है जिसे की व्यक्ती की लच छूटे व्यक्ती सराप छोड़ दे दोस्तो फटकरी का इस्तमाल आपको करना है कैसे आप फटकरी के इस्तमाल से व्यक्ती की लच से छूटकारा पासकते आपको करना क्या है सरावी प्यक्ति की सराव की बोतल में चने बराबर फिटकरी का टुकड़ा अगर आप डाल देते हैं तो इससे वोमटिंग याने कि उसे उल्टी होगी तो उसे सराव से ग्रणा होने लगे कि और धीरे धीरे कर वो सराव छोड़ देगा कभी भी सराव कारगर उपाय है ये तो आप सबी जानते हैं बुड़ खाने से कई बिमारिया तो दूर होती है साथ में सराव की लस से भी छुटकारा पाया जा सकता है जी हां आजकल समाज मे एक बड़ी बिमारी है सराव की जी हां आजकल की युवा पीड़ी बहुत ही जादा शराव का शेवन कर रही है बहुत जादा शराव मात्रा में पी रही है तो इस सराव की लस से आप कैसे दूरी बना सकते हैं कैसे व्यक्ति की लस से छुटकारा पास सकते हैं आईए जानत सबसे पहले दोस्तों आपको करना क्या है सराथी व्यक्ति को रोज शुबा अगर आप मोंफली और बुड़का सेवन करवाते हैं तो इससे व्यक्ति की जुल्लत है वो धीरे धीरे कर छूटने लगेगी व्यक्ति हमेशा के लिए सराथ छोड़ देगा और आप सभी जानते है इसके किसी भी प्रकार के साइड इफेक्ट नहीं है साथ में आपको अनेक बिमारियों से भी लाग मिलेगा उमीद करते हैं और आशा करते हैं जानकारी पसंद आई होगी थेंक्यू फो माज दोस्तों